हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, AK Classes Jaipur में आपका स्वागत है। आज हम पिछली एग्जामों में आए हुए क्वेश्चनों पर चर्चा करेंगे जो हमें बहुत ही फ़ायदेमंद रहेंगे। तो चलो, पहला क्वेश्चन आ चुका है हमारी स्क्रीन पर। राजस्थान में पुरातात्विक सर्वेक्षण कार्य सर्वप्रथम 1871 ईस्वी में प्रारंभ करने का श्रेय किसे जाता है? जल्दी जल्दी आंसर दो कि राजस्थान में पुरातात्विक सर्वेक्षण कार्य सर्वप्रथम 1871 ईस्वी में प्रारंभ करने का श्रेय किसे जाता है? किसे जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम ने तो क्या किया था? 1861 में इसकी स्थापना की थी। 1861 में क्या की थी? स्थापना की थी, स्थापना की थी। और इसे 1871 में, इसे 1871 में प्रारंभ करने का श्रेय किसे जाता है? आंसर है हमारा सी सी एल कार्लाइल। किसको जाता है? सी एल कार्लाइल को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a survey work of ancient sites along the lost Saraswati river किसका कार्य था? किसका कार्य था? जल्दी जल्दी बताओ। पहला ऑप्शन है A M M R Mughal, दूसरा ऑप्शन है ऑरल स्टेन, तीसरा ऑप्शन है हरमन गोएट्स, चौथा ऑप्शन है बी एन आसोपा। तो किसका कार्य था ये? ऑप्शन नंबर दो, ऑरल स्टेन। हो गया सभी का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा आता है क्वेश्चन नंबर तीन। तो क्वेश्चन नंबर तीन क्या है? कालीबंगा उत्तरी राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में नदी, हनुमानगढ़ जिले में किस नदी के किनारे स्थित है? मतलब कालीबंगा सभ्यता है वो हनुमानगढ़ जिले में किस नदी के किनारे, मतलब किस नदी के किनारे स्थित है? ये क्वेश्चन देखो बहुत बार आ चुका है, जैसे राजस्थान पुलिस में आया था 2022 में ही आया, फिर उसके बाद उससे पहले आया था ये असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर में 2013 में, लैब असिस्टेंट में भी आ गया 2022 में। मतलब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब ये क्वेश्चन बार बार आते रहते हैं। तो इसका पहला ऑप्शन क्या है? पहला ऑप्शन है घग्गर या सरस्वती, दूसरा है लूनी नदी, तीसरा है साबरमती और चौथा ऑप्शन है बनास नदी। तो कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, काली घग्गर या सरस्वती नदी। सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप। ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार। तो क्वेश्चन नंबर चार कौन से क्या है कि सिंधु घाटी से अलग एक हड़प्पा उत्खनन करता। सिंधु घाटी से अलग एक हड़प्पा उत्खननकर्ताओं द्वारा निम्नलिखित में से किसका वर्णन किया गया? ऑप्शन ए है कुर्दा, ऑप्शन दो है बैनारा, ऑप्शन तीन है कालीबंगा, ऑप्शन चार है बिहारीपुरा। जल्दी जल्दी इसका आंसर दो। ये एल एस ए दो हज़ार सोलह में, राजस्थान पुलिस 2020 में और 22 में भी आया था। मतलब राजस्थान पुलिस में ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हो चुका है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? मतलब सिंधु घाटी से अलग एक हड़प्पा उत्खननकर्ताओं द्वारा निम्नलिखित में से किसका वर्णन किया गया? किसका वर्णन किया गया? इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीन, कालीबंगा। ऑप्शन नंबर तीन है कालीबंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच। तो क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है? राजस्थान का कौन सा सैंधव स्थल घग्गर है ये घग्गर नदी के किनारे स्थित है? राजस्थान का कौन सा सैंधव स्थल घग्गर नदी के किनारे स्थित है? ये कब आया हुआ क्वेश्चन है? कॉलेज लेक्चरर 2016 में और जावा आवास या ये छात्रावास है, ये मिसप्रिंट है यहाँ पे। ये कब आया था?
छात्रावास। अधीक्षक परीक्षा 2008 में भी आ चुका है। तो कौन सा सैंधव स्थल घग्गर नदी के किनारे स्थित है? Option A Gilund, option B, option number दो क्या है? आहड़, ऑप्शन नंबर तीन है कालीबंगा, ऑप्शन नंबर चार और ऑप्शन नंबर तीन कालीबंगा, पीलीबंगा सॉरी, और ऑप्शन नंबर चार है कालीबंगा। तो किस सैंधव स्थल घग्गर नदी के किनारे स्थित है? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार कालीबंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर छः, कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ है। कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ क्या है? ऑप्शन काला पत्थर, ऑप्शन दो है जोता हुआ खेत, ऑप्शन नंबर तीन है काली चूड़ियाँ, ऑप्शन नंबर चार है उपयुक्त सभी। तो कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ क्या है? जल्दी जल्दी कमेंट करो। तो कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ है काली चूड़ियाँ, ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात, कालीबंगा सभ्यता को सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? मतलब प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जा सकता है, मतलब किसे दिया गया? ये कब आया था? एग्जाम 2007 में आया हुआ है। ये किसकी में आया हुआ है? जई की में, जई के एग्जाम में आया हुआ है। इसके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है बी वी लाल, दूसरा ऑप्शन है बी के थापर, तीसरा ऑप्शन है एम डी खरे, चौथा ऑप्शन है अमलानंद घोष। तो कालीबंगा सभ्यता को सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय किस दिया गया? ऑप्शन नंबर चार अमलानंद घोष को। राइट आंसर है ना अमलानंद घोष। कालीबंगा सभ्यता हनुमानगढ़ जिला से राज हनुमानगढ़ जिले मुख्यालय से कि, किस किस दिशा में स्थित है? दक्षिण पश्चिम में, दक्षिण पश्चिम में। हनुमानगढ़ जिला मुख्यालय से किस दिशा में स्थित है? दक्षिण पश्चिम में। और इसकी खोज कब की गई थी? अमलानंद घोष ने कब की गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में। उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में अमलानंद घोष ने इसकी खोज की थी। और इसके उत्खननकर्ता कौन कौन से? ये बी वी लाल और बी के थापर। ये क्या है? उत्खनन करता, उत्खनन करता, ये क्या है? उत्खनन करता बीबी लाल। अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में कालीबंगा सभ्यता की खोज की और ये हनुमानगढ़ जिला मुख्यालय से किस दिशा में स्थित है? दक्षिण पश्चिम में। और इसका उत्खनन कब किया गया था? उन्नीस सौ इकसठ बासठ में, उन्नीस सौ इकसठ से उनहत्तर तक। कब किया गया था इसका उत्खनन? उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक के मध्य में बीबी लाल और बी के थापर के द्वारा किया गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अब। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर आठ। तो क्वेश्चन नंबर आठ है, नेक्स्ट है, वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में उन्नीस सौ उनहत्तर की अवधि के दौरान निम्न में कौन पुरातत्ववेत्ता कालीबंगा के उत्खनन से संबंधित नहीं है? उन्नीस सौ इकसठ में और उन्नीस सौ उनहत्तर की अवधि के दौरान, मतलब कालीबंगा ते कालीबंगा से संबंध नहीं है, मतलब इनमें से कौन से इतिहासवेत्ता का या मतलब खोजकर्ता का या फिर पुरातत्ववेत्ता का कालीबंगे बंगा सभ्यता से संबंधित नहीं है? किस वर्ष की अवधि में? उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर की में। तो किसका नहीं है? ऑप्शन नंबर एक आर सी अग्रवाल, क्योंकि बी बी लाल और बी के थापर ने तो क्या उत्खनन किया था, उत्खनन करता है ये तो कब किया था? उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर के मध्य, उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर के मध्य। और इनके ही साथ में था एम डी खरे भी। इन तीनों ने तो उत्खनन उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ उनहत्तर के मध्य किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रोफेसर अमलानंद घोष ने किस वर्ष राजस्थान में कालीबंगा स्थल की पुनः खोज या शोध की थी? अमलानंद घोष ने किस वर्ष राजस्थान में कालीबंगा स्थल की पुनः खोज की थी? ऑप्शन नंबर एक उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन नंबर दो उन्नीस सौ तिरपन में, ऑप्शन नंबर तीन है क्या है उन्नीस सौ चौवन में, और ऑप्शन नंबर फोर है उन्नीस सौ पचपन में। तो जल्दी जल्दी बताओ, कालीबंगा स्थल की पुनः खोज अमलानंद घोष ने कब की थी? ये राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है। जल्दी बताओ इसका आंसर।
तो कब की थी अमलानंद घोष ने पुनः स्थल की खोज? ऑप्शन एक, उन्नीस सौ बावन में। आंसर क्या है? उन्नीस सौ बावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दसवां, कालीबंगा स्थल हनुमानगढ़ जिला मुख्यालय से किस दिशा में स्थित है? तो अभी अभी हमने बताया था कालीबंगा स्थल हनुमानगढ़ जिला मुख्यालय से किस दिशा में स्थित है। इसमें ऑप्शन है, ऑप्शन ए उत्तर पूर्व में, ऑप्शन बी है उत्तर पश्चिम में, ऑप्शन तीन है दक्षिण पश्चिम में और ऑप्शन फोर है दक्षिण पूर्व में। तो अभी अभी क्या बताया था कि कालीबंगा हनुमानगढ़ जिला मुख्यालय से किस दिशा में स्थित है? ऑप्शन तीन दक्षिण पश्चिम से। अभी बताया था दक्षिण पश्चिम से है। ये कब आया हुआ था एग्जाम में? जेल प्रहरी 2018 की एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा ग्यारहवा। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा क्या है? कालीबंगा का उत्खनन कार्य कितने स्तरों पर किया गया? कालीबंगा का उत्खनन कार्य कितने स्तर पर किया गया? ये कब आया हुआ क्वेश्चन है? सेकंड ग्रेड टीचर के एग्जाम में हुआ है, सत्रह दस दो हज़ार बाईस को आया हुआ क्वेश्चन है। तो कालीबंगा का उत्खनन कार्य कितने स्तर पर किया गया था? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन दो है तीन, ऑप्शन तीन है पाँच, ऑप्शन सी है चार है आठ। तो कितने स्तर पर? पाँच स्तर पर है। तो इसका राइट आंसर क्या है? पाँच। प्रथम दो स्तर तो हड़प्पा सभ्यता से भी प्राचीन है। प्रथम दो स्तर तो हड़प्पा हड़प्पा सभ्यता से प्राचीन है और वहीं तीसरे, चौथे व पांचवें स्तर की सामग्री हड़प्पा सभ्यता की सामग्री के समान और समकालीन है। मतलब फर्स्ट और सेकंड स्तर तो हड़प्पा से भी पुराने हैं, हड़प्पा से पुराने पुराने हैं। और जो तीन और चार और पाँच स्तर है वो क्या है? हड़प्पा के समकालीन है, हड़प्पा के समकालीन है। इस आधार पर कालीबंगा सभ्यता को दो भागों में भी बांटा गया है। कौन से? एक तो फर्स्ट प्राक हड़प्पा सभ्यता, मतलब हड़प्पा सभ्यता से प्राचीन, और एक है हड़प्पा सभ्यता।
तो कितने स्तर हैं इसके? पाँच स्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है? राजस्थान में सबसे प्राचीन सभ्यता के अवशेष कहाँ पाए गए? राजस्थान में सबसे प्रा, प्राचीन सभ्यता के अवशेष कहाँ पाए गए? ये क्वेश्चन आया था राजस्थान पुलिस में। राजस्थान पुलिस में आया था 2014 में। राजस्थान पुलिस 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है कि राजस्थान में सबसे प्राचीन सभ्यता के अवशेष कहाँ पाए गए? तो कहाँ पाए गए? ऑप्शन एक तिलवाड़ा में, ऑप्शन नंबर दो है बालोतरा, ऑप्शन नंबर तीन है आहार, या आहार नहीं आहड़ है, मिसप्रिंट हुआ है, आहड़ है ये। क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर तीन है आहड़। और ऑप्शन नंबर चार क्या है? काली बंगिता, बंगा, सॉरी काली बंगा। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर काली बंगा। तो राजस्थान में सबसे प्राचीन सभ्यता के अवशेष कहाँ पाए गए? काली बंगा से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नांकित में से किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधी घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी कहा? तो किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तृतीय राजधानी कहा? तो ऑप्शन नंबर एक है G H Ojha, G H Ojha. Option number दो श्यामल दास, ऑप्शन नंबर तीन है दशरथ सॉरी दशरथ शर्मा और ऑप्शन नंबर चार है दयाराम सियानी। तो किस इतिहासवेत्ता ने कहा? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा दशरथ शर्मा। तो दशरथ शर्मा ने कालीबंगा को सिंधु घाटी की तृतीय राजधानी कहा था, दशरथ शर्मा ने। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस। तो क्वेश्चन नंबर चौदह, तो क्वेश्चन नंबर चौदह क्या है? राजस्थान में सभ्यता के किस स्थल पर सबसे प्रथम बार हल से जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए थे? तो राजस्थान में मतलब कौन सा जगह है जहाँ पर प्रथम बार हल से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले होते?
हल से जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए? ऑप्शन ए है कालीबंगा से, ऑप्शन बी है आहड़ से, ऑप्शन तीन है थ्री है गणेश्वर और ऑप्शन फोर है रंग महल। तो जल्दी जल्दी कमेंट करो। यह क्वेश्चन कब आया हुआ? पीएसआई Exam चौदह नौ दो हज़ार इक्कीस में आया हुआ है और एग्रीकल्चर ऑफिसर है, एग्रीकल्चर है ये, एग्रीकल्चर ऑफिसर है, उन 2013 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो किस स्थल से मिले थे? तो ऑप्शन नंबर, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए कालीबंगा से। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन हमारा पंद्रहवा, कालीबंगा पुरास्थल के किस दिशा में जुता हुआ खेत मिलता है? तो किस दिशा में जुता हुआ? ऑप्शन ए है उत्तर पूरब, ऑप्शन दूसरा है उत्तर पश्चिम, ऑप्शन तीसरा है दक्षिण पूरब, ऑप्शन चौथा है दक्षिण पश्चिम। तो किस दिशा में जुते हुए खेत मिलता है? ऑप्शन नंबर तीन दक्षिण पूरब में। दक्षिण पूरब में कालीबंगा पुरास्थल से जुते हुए खेत मिलता है। ये क्वेश्चन आने वाली जितनी भी Exam है उनमें फ़ायदेमंद रहेंगे, क्योंकि हमेशा मतलब दस बीस परसेंट मतलब सौ परसेंट में से कम से कम आधा तो पुराने Exam, पुराने क्वेश्चन Exam में आए हुए हैं उन्हीं से आता है। तो इनको बेहतर तैयारी कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से किस स्थल से उत्खनन में अग्निवेदिकाएं मिली? तो ये क्वेश्चन देखो बहुत बार आया हुआ है, पीएसआई दो हज़ार इक्कीस में भी आया है, लैब असिस्टेंट में बाईस में भी आ गया, फिर उन्नीस में आया हुआ है। तो ऐसे ही रिपीट होते हैं। तो इन क्वेश्चनों को आप बेहतर तैयारी के साथ तैयार कर लो। निम्नलिखित में से किस स्थल से उत्खनन में अग्निवेदिकाएं मिली? तो किस स्थल से मिली थी अग्निवेदिकाएं? निम्नलिखित में से किस स्थल से उत्खनन में अग्निवेदिकाएं मिली? तो किस स्थल से मिली? ऑप्शन ए मोहनजोदड़ो, ऑप्शन दो है चन्हूदड़ो, ऑप्शन तीन है लोथल और ऑप्शन चार है ये कालीबंगा है, ऑप्शन चार है ऑप्शन चार क्या है? कालीबंगा। तो किस स्थल से मिली थी? तो ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा इसका राइट आंसर, कालीबंगा से। तो कालीबंगा से क्या है? अग्निवेदिकाएं हमें प्राप्त हुई थी। और कालीबंगा से और क्या क्या प्राप्त हुआ था? तो कालीबंगा से एक फर्श पर पूरे हड़प्पा काल का एक मतलब अलंकृत ईंटें का प्रयोग हुआ था। मकानों की नालियाँ मिली थी, शौचालय, भट्टियाँ, कुछ संरचनाओं में पक्की ईंटों का भी प्रयोग किया गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या है? कालीबंगा क्षेत्र से कितनी अग्निवेदिकाएं प्राप्त हुई? तो कितनी अग्निवेदिकाएं प्राप्त हुई? तो कालीबंगा से ऑप्शन ए एक है हमारा पाँच, ऑप्शन नंबर दो है सात, ऑप्शन नंबर तीन है आठ, ऑप्शन नंबर चार है नौ। तो कालीबंगा क्षेत्र से कितनी अग्निवेदिकाएं प्राप्त हुई? तो ऑप्शन नंबर दो है हमारा सात। तो सात अग्निवेदिकाएं प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या है? कालीबंगा में प्राप्त चबूतरे निर्मित हैं। तो कालीबंगा में जो चबूतरे हैं वो किससे निर्मित हैं? ऑप्शन एक लकड़ी से, ऑप्शन दो मिट्टी की ईंटों से, ऑप्शन तीन है पत्थर से, और ऑप्शन फोर है लकड़ी और धातु से। तो जल्दी जल्दी कमेंट करो, कालीबंगा में प्राप्त चबूतरे किससे निर्मित है? तो ऑप्शन नंबर दो है हमारा मिट्टी की ईंटों से। तो मिट्टी की ईंटों से कालीबंगा में चबूतरे निर्मित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड लास्ट है हमारा आज का। दोहरी रक्षा प्राचीर के साक्ष्य राजस्थान की किस सभ्यता से प्राप्त हुए थे? मतलब दोहरी प्राचीर मतलब दोहरी दीवार साक्ष्य राजस्थान के किस सभ्यता से प्राप्त हुए थे? तो ऑप्शन नंबर एक है बालाथल सभ्यता, ऑप्शन नंबर दो है ओजियाना सभ्यता, ऑप्शन नंबर तीन है कालीबंगा सभ्यता, और ऑप्शन नंबर चार है गणेश्वर सभ्यता। तो किस सभ्यता से प्राप्त हुए थे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री कालीबंगा सभ्यता से। ऑप्शन नंबर तीन कालीबंगा सभ्यता से। और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है तो लास्ट क्वेश्चन है, देखते हैं लास्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सभ्यता में विकसित एवं सामरिक महत्व की किलेबंदी के अवशेष प्राप्त हुए हैं? निम्नलिखित में से किस सभ्यता में विकसित एवं सामरिक महत्व की किलेबंदी के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो ऑप्शन नंबर एक है बैराठ, ऑप्शन नंबर दो है कालीबंगा, ऑप्शन नंबर तीन है ईसवाल और ऑप्शन नंबर चार है गणेश्वर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, कालीबंगा से, ऑप्शन नंबर दो। ओके फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट, देखते हैं अगली क्लास में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।